हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? सो, एक बहुत ही unique bank system has been started. ये gis बेस्ड है, India industrial land bank system. अभी आपको कुछ नहीं पता इसके बारे में, ठीक है? नाम को डाइसेक्ट करते हैं, थोड़ा सा पोस्टमार्टम करते हैं हम। India industrial land bank system क्या हो सकता है कि इंडिया का एक ऐसा बैंक है जो हमें इंडस्ट्रियल लैंड के बारे में लोन दे। बैंक क्या करता है? लोन देता है। लोन के साथ में आपको क्या करता है कि आपको एक फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है जिसके अंदर अगर आपके पास पैसे नहीं है तो you can take up the money. So it is actually helping you to develop your business या एंटरप्राइज, जो भी आप डेवलप करना चाहते हो। तो similarly India industrial land bank system क्या करेगा, ये आपको बताएगा कि अच्छा यहाँ यहाँ पे इतनी ज़मीन इस स्टेट के अंदर अवेलेबल है जहाँ पे आप अगर अपना बिजनेस डेवलप करना चाहते हो तो this is the available land. क्योंकि जनरली क्या होता है कि जब हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की भी बात करते हैं, जिसके अंदर हमारी सिक्सटी थर्ड रैंक आई है अभी, तो इसके अंदर भी अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड या प्रोक्योरमेंट ऑफ द लैंड या लैंड लीज, ये सारे ऐसे कंटेंशियस इश्यूज होते हैं कि आपको बिजनेस स्टार्ट करना है लेकिन आपको ज़मीन नहीं मिल रही है कि आप कहाँ पे फैक्ट्री इंस्टॉल करोगे, आप कहाँ पे अपना बिजनेस सेटअप करोगे। तो और दूसरा इन्फॉर्मेशन भी नहीं होती है। फिर आप क्या करते हो कि किसी एक मीडिएटर के पास जाते हो, वो आपसे बड़ा कमीशन लेता है, जहाँ पे उसको ज़्यादा प्रॉफिट होगा वहाँ की ज़मीन दिखाएगा। तो ऐसे में एक सिंपल सोल्यूशन करा गया है कि this is a G I S based indust-, India industrial land system. इसको हम I L B S बोलते हैं, इंडिया को हटाते हैं हम यहाँ पे इंडस्ट्रियल लैंड बैंक सिस्टम बोलते हैं। सो, इस सिस्टम के अंदर आपको जहाँ जहाँ पे अवेलेबल लैंड है कोई भी स्टेट के अंदर, किसी भी इंडस्ट्रियल पार्क के अंदर पर्टिकुलरली, तो वो आपको फ्रीली अवेलेबल कराया जाएगा। और इसमें काफ़ी सारा रिसर्च भी है, मैं आपको वो पूरी वेबसाइट खोल के दिखाऊंगी एंड यू कैन सी कि किस तरीके से आप रिसर्च कर सकते हो। You can take the help अगर आप इस तरह का कभी कोई बिजनेस मॉडल डेवलप करना चाहते हो, और you can actually tell other people about it also, because this is I think one of the most amazing facilities for opening a new business opportunity in India. तो इसके बारे में डिटेल से देखते हैं। सो ये I I L B जो India industrial land bank system है, ये gis के साथ इंटीग्रेट करा गया है सेवनटीन सेवन, सेवनटीन स्टेट्स के अंदर। इस इंटीग्रेशन के साथ क्या होगा कि आपको रियल टाइम बेसिस पे इंफॉर्मेशन मिलेगा। अगर मान लो आज आपने एक ज़मीन का टुकड़ा देखा, कल को कोई और भी देख रहा था, उसने ये परचेज कर ली, तो आपको रियल टाइम अपडेट मिल जाएगा कि हाँ that, that particular area of the land is gone, somebody has purchased it, ठीक है। और अभी जो gis इनेबल्ड अगर जब से इसको कर दिया है तब से इसमें पॉपुलरिटी बहुत आना स्टार्ट हो गई है। इसके पेज पे थर्टी परसेंट व्यू इंक्रीज हो गए हैं since the last month, and it's, it's a good point.
It's a really good point. So हुआ क्या है कि ये किसने डेवलप करा है? DPIIT, department of promotion of industry and internal trade, इन्होंने इसको डेवलप करा है। ये एक gis enabled database है इंडस्ट्रियल एरिया या क्लस्टर एरिया का, जिसके अंदर एक, एक resource optimisation, industrial upgradation and sustainability, इसके लिए अप्रोच करा गया है। मैं आपको डायरेक्टली जंप करूंगी। यहाँ पे देखो, ये इस तरह का DIPPT की तरफ से डेवलप्ड एक IIC, अ, ये पूरा वेबसाइट है। इसके अंदर आप जब, अ, पूरा एकदम स्क्रॉल करोगे यू कैन सी कि टोटल 4386 टोटल पार्क्स हैं। इसके अंदर इतना अवेलेबल एरिया है हमारे पास, कितने प्लॉट्स मैप करे गए हैं, टोटल एरिया कितना है, कितने प्राइवेट पार्क्स हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलेगी। यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी। जैसे अगर आप राजस्थान के अंदर देखना चाहते हो तो राजस्थान में आपको यहाँ पे एक मोटा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि अच्छा 436 टोटल इंडस्ट्रियल पार्क है, इतनी पॉइंट थ्री थ्री हेक्टर की ज़मीन अवेलेबल है, टोटल अवेलेबल 9300 हेक्टर की ज़मीन अवेलेबल है, इतने प्लॉट्स हैं, इतने नंबर ऑफ वेकेट्स प्लॉट्स हैं। तो ये आपको सारी इन्फॉर्मेशन सारे स्टेट्स के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। तो आप जहाँ जहाँ पे भी जाओगे आपको डिफरेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Now this is just one point, ठीक है। आगे आप थोड़ा और जाओगे तो आपको और भी मिल जाएगा कि कौन से स्टेट के अंदर ज़्यादा, जैसे आपको मान लो कि फूड एंड फूड प्रोसेसिंग के अंदर खोलना है and you want to see कि अच्छा मेरे को कहाँ, कौन से स्टेट के अंदर मुझे सबसे ज़्यादा, um, अवेलेबिलिटी हो सकती है, तो आप स्टेट वाइज देख सकते हो, आप सेक्टर वाइज देख सकते हो। यहाँ पे फूड प्रोसेसिंग में जैसे आप अच्छा आंध्र प्रदेश के अंदर अवेलेबिलिटी अच्छी है, आपको लगेगा नहीं उड़ीसा में, मणिपुर, यहाँ पे तो खैर दिक्कत भी होती है तो यहाँ पे अवेलेबिलिटी नहीं है। तो you can choose where the land is available. You are seeing कि अच्छा मुझे नया बिजनेस अपॉर्चुनिटी कहाँ मिल सकता है। सिमिलरली आप जब एक्सप्लोर पार्क पे जाओगे तो it will open a page like this, और इसमें क्या हो सका कि आप ना रिसर्च कर सकते हो। जैसे आपको रॉ मटेरियल के बेसिस पे अगर देखना है तो आप एग्रीकल्चर क्रॉप पे जाओ। फॉर एग्जाम्पल आपने बोला कि मेरे को जूट पे देखना है, ठीक है, तो जूट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, ये जो एरिया जूट को डेवलप करता है, जहाँ जहाँ पे जूट आपको मिलता है वहाँ वहाँ पे आपको मिल जाएगा। जितना ज़्यादा डार्क एरिया है इसका मतलब है वहाँ पे जूट की अवेलेबिलिटी, रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी उतनी ज़्यादा है। एंड we know कि वहाँ पे कहाँ वेस्ट बंगाल के अंदर, हमारे इस एरिया के अंदर जूट की सबसे ज़्यादा, अ, प्रोडक्शन होता है। सो वी कैन सी कि कितना है। अच्छा, इसमें और आप जूम इन करते जाओगे तो आपको क्या मिलेगा, ये एरियाज मिलते जाएंगे। अभी थोड़ा सा इंटरनेट स्लो है, so it is just becoming a little contentious. Anyhow, so raw material का हो गया, ठीक है, इसको आउटडेट कर दो। We can find other places also, जैसे कि हम लोग देखते हैं कि अगर आपको ऑटोमोबाइल पे खोलना है तो ऑटोमोबाइल पे आपका पूरा एक अलग से सिस्टम खुल जाएगा, what it you want to see, what you don't want to see, कहाँ पे लैंड अवेलेबल है, कितनी लैंड अवेलेबल है, कितनी पब्लिक है, कौन सी प्राइवेट है, आप उसको देख भी सकते हो, ठीक है। तो सिमिलरली इस तरीके से you can do all the research. आप यहाँ पे GIS की डिफरेंट लेयर्स ऐड कर सकते हो कि प्लॉट कहाँ पे होगा। अगर आप खुद पे यहाँ पे बनाना चाहते हो तो you can make that also. So this gives you the complete, complete information about where is the availability of land where in India. तो ये 17 स्टेट्स के लिए करा गया है, रियल टाइम बेसिस पे है, और ये दिसंबर 2021 के अंदर पेन इंडिया इंटीग्रेशन कर लेगा, क्योंकि अभी 17 ही स्टेट को, स्टेट को इसमें डाला गया है।
ये एक कंप्लीट वन स्टॉप सोल्यूशन है फ्री एंड इजी एक्सेसिबिलिटी के लिए। जितनी भी इंडस्ट्रियल इंफॉर्मेशन, जैसे मैंने आपको इसमें बताया, जितनी भी आपको इंडस्ट्रियल इंफॉर्मेशन चाहिए, चाहे वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो, चाहे वो हमारी हॉर्टिकल्चर क्रॉप से, मिनरल प्रोडक्शन से, कहाँ मिनरल प्रोडक्शन में जैसे डायमंड के लिए देखते हैं कहाँ कहाँ मिलता है हमको डायमंड के लिए, लेट्स जस्ट सी। ओके, uh, इसको थोड़ा जूम आउट करते हैं, ठीक है। डायमंड के लिए कहाँ कहाँ मिला है हमको, it is opening, let's see. So we have here, है ना, ठीक है। तो इसको हम जूम इन करते हैं, ज़्यादा कर दिया ना, एक second, stay with me, it's a little slow, it's a little slow. ये देखो पन्ना दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, वी नो पन्ना के डायमंड वाली। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, different, uh, this is on my side, <laughs> this is on my side, but आप यहाँ पे डिफरेंट लेयर्स ऐड कर सकते हो एंड यू कैन सी कि कितना अवेलेबल है, कितना वेकेट है। तो अभी यहाँ पे देख सकते हो कि सारा ही सारा वेकेट है क्योंकि ये रिजर्व के अंदर आता है, यहाँ पे, अम, है नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से ये वन, वन स्टॉप सोल्यूशन बताएगा आपको कि कनेक्टिविटी कितनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, कितने नेचुरल रिसोर्स हैं, रॉ मटेरियल के बेसिस पे प्लॉट लेवल इंफॉर्मेशन, टेरेन कैसा होगा, क्या वो वेकेट है या नहीं है, लाइन ऑफ एक्टिविटी कैसी है, contact detail, everything if you want to purchase land somewhere. तो ये जितने भी प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स हैं उनको जितनी भी अवेलेबल इंफॉर्मेशन लैंड परचेज के लिए चाहिए होती है वो सारी एक जगह मिल जाएगी। तो लगभग 4000 industrial parks को मैप करा गया है 5.5 हेक्टर, हेक्टर एरिया के अंदर, और this is going to increase in the future areas, ठीक है। जीआईएस क्या है? जीआईएस एक ऐसा कंप्यूटर सिस्टम है जिसके अंदर आप अर्थ की सरफेस को रिमोट सेंसिंग के थ्रू या फिर आप वेक्टर डेटा के थ्रू जो इंफॉर्मेशन है आप इसको कैप्चर करते हो, स्टोर करते हो, चेक करते हो, डिस्प्ले करते हो। ये जो सिस्टम दिख रहा है आपको, मेरे को वापस जूम आउट करने दो, ये जो दिख रहा है आपको, this, this is complete about with the GIS only. ये कंप्लीट अबाउट जीआईएस की कहाँ पे प्लॉट है, कितना प्लॉट है, कैसे बनाना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन है। तो ये एक स्पेशल पैटर्न एंड रिलेशनशिप देती है and it also provides you information about it that include location. तो जीआईएस में जनरली क्या होता है कि रिमोट सेंसिंग के थ्रू आप जो इमेज लेते हो सैटेलाइट के थ्रू, उस इमेज को आप जीआईएस के अंदर डिफरेंट, um, सॉफ्टवेयर होते हैं, जैसे कि आर्क जीआईएस हो गया, जैसे कि अर्डास हो गया है, ठीक है, जैसे कि आर हो गया है, इन सारों के अंदर आप इस इमेज को इंपोर्ट करते हो। After that you put some, uh, latitude and longitude, क्योंकि एक अगर कोई भी पिक्चर है, ठीक है, टैगिंग जो होती है ना, जियो टैगिंग, जियो टैगिंग में क्या होता है कि आप उसमें लोकेशन डाल रहे हो, जैसे आप इंस्टाग्राम पे भी डालते हो, आप बोलते हो ऐड लोकेशन, तो उसमें क्या हो रहा है, आप जियो टैग कर रहे हो कि ये पिक्चर यहाँ पे ली गई है, इस पिक्चर के कोऑर्डिनेट्स ये हैं। तो सिमिलरली इस फोटो के भी कोऑर्डिनेट्स को यहाँ पे टैग करा जाता है ताकि वो जितनी भी उसकी लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड है वहाँ पे जाके वो स्टिक हो जाएगी। उसके बाद में उस पर आप डिटेल एनालिसिस करते हो, रास्टर डेटा, वेक्टर डेटा बनाया जाता है। This is a complete different information. तो इसमें different latitude and longitude, GIS का यही सबसे बेस्ट पार्ट है कि आप इसको एनालाइज कर सकते हो based on the spatial location information के कहाँ पे लोकेटेड है, कितने लोग हैं, डिफरेंट मैप एंड चार्ट वगैरह इसमें क्रिएट करे जा सकते हैं। This is the upcoming technology, it's, it's one of the most amazing technology which tells you a lot about the surface of the earth. Analysis करने के लिए, डेटा एनालिसिस करने के लिए बहुत हेल्पफुल होती है ये। तो जी आई एस जो है इसके डिफरेंट काम भी होते हैं, जैसे कि ऑयल स्पिल एंड जो रेमेडी मेजर, कहाँ पे ऑयल स्पिल हुआ है, कहाँ पे ऑयल निकला है, लोकेशन क्या है उसकी, कितने एक्सटेंट के अंदर है वो, कोल, कोल माइन के अंदर, वाटर वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर, नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर, एयर कंट्रोल पोल्यूशन के अंदर कि कौन सी लोकेशन पे कितना एयर कंट्रोल है, कितना पीएम, कितना पार्टिकुलेट मैटर का डेटा है, कहाँ पे फॉरेस्ट फायर हुई है, कितना डेटा जनरेट हुआ है, ये सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिलती है। So this is about the G I S application. Well, this is about it. Um, I, I you must definitely go to this website and एक बार इसको थोड़ा सा जाके एक्सप्लोर करो। This is really good. Uh, मतलब मैंने तो काफ़ी टाइम लगा दिया था इसमें एक्सप्लोरेशन के लिए, तो एक बार जाके थोड़ा सा उसको एक्सप्लोर करो, you will find a lot of new information about that. And हमेशा जब भी प्रिपरेशन के अंदर भी if you want some information तो हमेशा ऑथेंटिक सोर्सेज पे जाओ, जैसे कि पी आई बी पे या फिर जो भी उसकी वेबसाइट है पर्टिकुलर, उस वेबसाइट से जाके एक बार उसको रीड आउट करो, you will have even much much better and confident knowledge. So this is it. मेरा नाम संतोष है, अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हो तो इंस्टा या टेलीग्राम पे you can find me it here, and, uh, you can, if you, if you have any questions, any queries, you can definitely reach out to me. I'd be happy to, uh, answer some questions. And, um, this is it. This is it. I'll see you guys in the next video. अपना ध्यान रखिए, uh, stay very very safe and, um, stay hydrated, take care of your physical and mental health. I will see you guys in the next. Jai Hind.